बल्या के चर्चित मनियर नगर बन चायत के पूर्व यो मढी मंजरी राय आत्म हत्या मामले में न्याले अपर सत्र न्यायाधिष कोट संख्याचार बल्या के न्यायधिष अरुन कुमार की आदालत ने सुमवार को सुनवाई करते हुए चालक चंदन कुमार बर्मा, पुत्र सुर्यनात बर्मा, निवासी अमरित पाली थाना कोतवाली और कम्प्यूटर आपरेटर अखिलेस पांडे, पुत्र तिरलो की निवासी मनियर के खिलाफ उस साबित पाते हुए साथ वर्ष के कठोर कारावास और दस हजार रूपय के अर्थडंड से डंडित किया, वहें अर्थडंड अधाना करने पर अभिवत को तीन महीने का अतिरिक्त कारावास की सजा भोगतनी होगी आपको बता दें, 6 जुलाई 2020 को शहर कोत्वाली चेतर के अवास पिकास कालोनी में मनियर नगर पंचायत के अधिसासी अधिकारी मडी मंजरी राय ने देरात बंखे के हुग से फासी लगाकर आत्महत्या कर ली थी इस मामले में मडी मंजरी राय के भाई ने चेर्में नगर पंचायत मनियर भीम गुपता अधिसासी अधिकारी सिकंदरपुर संजै राव नगर पंचायत मनियर के टेक्स बावु विनोज सिंग कम्प्यूटर बावु अखिलेश वो मडी मंजरी के चालक चंदन कुमार को आरोपी बनाया था भास्पा के चेर्मेन पर ब्रहष्टाचार का आरोप और प्रतार्णा से यूग के आत्महत्या का आरोप लगने के बाद मामला हाई प्रोफाइल हो गया था यूपी साथ ने उसके लिए बलियां से अमित कुमार की रिपोर्ट कि आरोपी साथ बलियां से अमित कर रेकर का आरोप लगने का देव मामला के रिए स्टेवर के रिए